करनाल पूलिस द्वारा गद दिनों नवल्टी रोड पर हुई चोरी की वारदात को सुलजाने में सफलता प्राप्त की गई जिसके चलते करनाल में पिछले 20-25 साल से चोरी की वारदातों में लिप्त रहे चोर वजीरा वो उसके साथी को गिरफतार करने में CIA1 की टीम ने काम्यावी हासिल की CIA1 में प्रेस कॉन्फरेंस को संबोधित करते हुए पूलिस अधिकारी ने बताया कि वजीरा चोर करनाल में पिछले 20-25 साल से सक्रिये रहा है प्रन्तु नाबालिक होने के काण उस पर चल रहें मुकदमों में जादा तर बरी हो गया था और अब कड़ी वज चावल की रेड़ी लगा कर अपना गुजर बसार कर रहा था प्रन्तु एक केस में किसी ने साथी के साथ उसने मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया था चोरिक इस वारदात को तलाश करने के लिए पूलिस की टीम द्वारा परियास किये जा रही थे वजीरा वह उसके साथी को गिरफतार करने में पूलिस ने बड़ी सफलता हासिल की है उन्हें ने बताया कि अभी इनको अदालत में पेश कर नियाई एक हिरासत में भेजा जाएगा और इनके कबजे से एक रिवॉल्वर सोने चांदी के जेवर भी बरामत किये गए है क्या मामला से यह कुछ से कम 25 साल से मारक करनाव का नाम ने चोर्ए जो यह काभी ठाकटी और यह बरी बरी चोरियां में इसके नाम रहा है सजा भी हुआ इसमें और अभी जो है सजा काटके यह बाहर आयो होना अभी इसने तीन साथी के साथ मिलके मार्च माँ में 75 कंदर मुवारक बात देने के लिए भी आपका लर्गा जो है अभी जैस चला गया है तुमी ठाई के टोपे लेगे वहां हमें लूट की दूश में और यह पकड़ा गया था अभी जो है अपरेल में बाहर आए इस पेल से है तो यह जो दीपक है दीपक भी जुनाइल से ही काफी दिन से छोड़े करता है कर दो हम 20-25 केस पर हुई है लेकिन दुनाइल होने के वज़े से यह हैसर भी केस मगड़ी होता रहा है जो इसके जो है बजीर है जो है सरकारी कालेज के सामने अपना छोले बटूरे या चकर है जिस पर यह अक्सर दोनों आया जाया करता है और यह जो दीपक है यह नवल्ति सिर्याव का पास टैंट हाउस है वहां पर यह बैठ बैठके और अपना यह बीजे वड़ा का बुकी वड़ा लेता था है कि यह का काम अभी दो एक साल से सुरू किया हुआ है तो वहीं इन इसने जब एक हफता पहले यह जो गुगरीपूर से जो सब्जी मंडी के तरफ कर दास्ता था वहां पर एक एसी का तक है जिसमें सुर्थी जिवांड भी लेका है तो अब क्या क्या है इसने नमा के पास टोड़ी का था जिसमें की जेवराते हैं चांदी हैं रिवालवर है इसने पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए